जोस्तों आज हम बात करेंगे सीओ पीडी के ट्रीटमेंट के बारे में कि वे ये ऐलोपैथिक ट्रीटमेंट कौन सा दिया जाएगा complete treatment जानेंगे तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको संपूर जानकरी मिल सके दोस्तों से पहले एक request है अगर एक आम आदमी इस वीडियो को देख रहा है तो कोई भी दवा लें अपने डॉक्टर के सब्सक्राइब जरूर लें क्यों कि यह ऐलोपेतिक दवाईया पहले बात करेंगे अपने को लगेंगे क्यों कि क्योंकि जो सीयूपीडी है वो बोड्रोंको हो राजा है को खतम करना पड़ेका तो स्यूजन आजाती मूक्यूस का सिक्रेश्ण मछ दिसमाय जाता है तो ब्लोक हो यह दा तो जो इसांस लेने में तखली ब्रोंके को डाइलेट करना चोना करना प्रॉंकोड डाहिंटर से लगेंगे। आप सल्बूटमॉल लो चाहाँ आल्भूटमॉल लो अस्तालीन भगेरा जो भी लेसक्ते आप इसका टैबलेट न्या सिरफ यह बॉलना चाहिए driving , DAY इनिलेशन भी करा सकते तो यह होगять प्याए प्सक्राइव गीष्ट है कर सकते हैं आस्तालीन लगलों कितातानी retrouve साथ करने के बाद जो कम करेंगा जब सुझन्क होगी तो अपने आप प्रोंकिस डायलेट और हैं तो तो सुझन्र कम होगी तो आप व्हें प्रोंकाइब और अच्छे से ढ़ी तो तो फिल होता है वो खतम हो जाएगा उसके अलावा एंटिवाइटिक देना पड़ेगा क्योंकि जब भी स्योपीडी होगा तो उसके लंग्स में इंफेक्शन होजागा आदमी के तो वहां पर बेक्टेरियल इंफेक्शन डेवलिप होगा तो बेक्टेरिया के लिए सब्सक्राइशन या एमॉक्सिसलीन इन तीनों में से कोई भी एक 500 मिली ग्राम का टैवलेट सुबह शाम दिया जा सकता है खाने के बाद पाने के साथ ठीक है चाहे वो अलमॉक्स लेलो चाहे वो एरित्रमाइशन का कोई से भी लिलो अगर इंजेक्टिवल की बात कि यार सफ्टा जडाइब सप्र जड़ाइंड सप्रज्डाइब यह इंजेक्शन आता वन ग्राम का इसको लगा सकते डिर्क नस्क के अंदर स्लो लगेगा बहुत स्लो सुबह शाम चारस पाइड दिन तो यह इंजेक्शन मीं लगा जा सकता है इससे बहुत जल्दी आ रहा मिल ज उसके अलावा आप जो भी चला सकते हैं यह इसी लोग दे सकते हैं साहत में यह सिम्टोमेटिक इलाज होता है इसके बारे में बात नहीं करों ठीक है में इलाज क्या होता वह बतर हो मैं उसके अलावा चाहें तो का कि आप जो है एक्स परेंट को भार में निकालती है वह सब्सक्राव मतलब तर्बूटलेन और ब्रोमोहक्षण हाइड्रोख्लोड इसका कोई सारे पगर आपको मिलता है तो देंगे तो इससे क्या वालगम भाहर आने लगेगा तो एक्सपेक्टोरेंट भी दे सकते हैं साथ में चेस्ट थेरपी की जाना जरूरी है आदमी को बोलना है कि डीप आपको ब्रीधिंग लेना है वाद गहरी सास से लेना है या उसका प्रोपर बेंटिलेशन होना जरूरी है उसके लब आप ऑक्सियन थेरपी दे सकते हैं औक लगाया जा सकता है क्योंकि आदमी क्या है एक तो उसका एरफ्लो बिगड़ गया उपर से ऑक्सियन नहीं मिल पा रही है इस बज़े सो चक कर बेचे नहीं घवराट हो रहा है तो ऑक्सियन थेरपी देना पड़ी यह सारा का साथ से दस दिन पंद्रह दिन तक चल सकता है इससे आदमी को आराम मिल जाएगा ठीक है बहुत हट तक आराम मिल जागा और जितना जल्दी इलाज करें उतना अच्छा ह तो यहीं इसका कुछ सिंपल सा ही इलाज होता कुछ ज्यादा बड़ा नहीं है आपने देखा होगा इसमेर ब्रॉंकाइट्स पर काम कर रहा है और इंफस्रीमा पर इंफस्रीमा में यह हो रहता है भाई जो एल्वुलाइज है वो डिस्ट्रेक्ट हो तो फिर थोड़ा सा दिक्काद है बात आती है कि अगर इलाज ना करा है तो क्या होगा मुझे बताने जरूत नहीं है बहुत ही डेंजर होगा ठीक है तो आप देख रहते ग्यानियर मैं हूँ शिवम वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक करें अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो प् झालब आप में मुझे बताने जरूत से लाइक करें दो आप दो आपा हमारे नहीं है